नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अलूक राज, विलकम बैक टू आवर यूटूब चैनल इजिल लाइव इता लोग दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं बेबी डोज कोईन एंड सायतामा यूनो कोईन के बारे में तो डेटेल में हम बात करेंगे इस वीडियो में हलाकि दोनो कोईन बेस्ट है, दोनो कोईन पोटेंसियल है लेकिन आफटर ओल पोटेंसियल होने के बापजुद भी अगर बात करें चुनना पड़े तो कौन सा कोईन जो है जाधा रिटरन देगी और इस दोनो कोईन को मैंने इसलिए पिक अप किया है कि अगर देखेंगे आज से लगबग में आठ महीने पुराने दोनो कोईन है यानि आठ महीने पहले दोनो की लॉंचिंग होई थी और उस समय से अब तक कौन सा कोईन क्या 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 है कौन सा कितना अभी तक return दिया है और कितना आगे return देने की potential रखता है तो इस उमीद से दोस्तों हम इस वीडियो में detail में comparison करने वाले है ताकि आप लोगों को एक idea लगे कि कौन सा coin best है अगर आप planning कर रहे है बेबी doge coin को buy करने का या buy कर रखे है या सैतामा इनों को buy करने के बारे में सोच रहे है तो दोस्तों इस video को ध्यान से देखेगा तो चलिए दोस्तों सिधा आगे बढ़ते हैं और जानते हैं दोनों coin के बारे में लेकिन video में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से request है विडियो पसंद आये तो लाइक कर देंगे, चैनल को अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लिजे, और टेलिग्राम चैनल से दोस्तों जुड़ना ना भोले तो दोस्तों सबसे पहले प्राइस को आप देख लेंगे अभी प्राइस आप देखेंगे तो बीवी डूज को इनकी प्राइस जो है 0.5x0 and 2916 रूपीज पर ये ट्रेट कर रही है वहीं पर डॉलर पर यहाँ पर 80 आपको देखने को मिलेगा है and 39 डॉलर पर ये ट्रेट कर र गई है और नेटवक में आप देखेंगे तो बेबी डूज कोई जो है बाइनस स्मार्ट चेन के नेटवक को यूज करती है and साथ में अभी रिसेंटली में एथेरियम के नेटवक को भी आड़ कर दिया गया है पहले एथेरियम के नेटवक पे भी आड़ कर दी गई है वही की कंप्रिजन करेंगे बेबी डोज कोईन के सैतामा इनो से तो सैतामा इनो इसमें बिनर निकलता है मार्केट कैप देख ले या ट्रेडिंग वैल्यूम देख ले या फिर फुल्ली डिलूटेड मार्केट कैप आप देखेंगे तो सैतामा इनो का अधिक है जबकि दोनों के जो है same time में होई उसके बाबजुद भी market cap, fully dilated market cap, trading volume सभी के मामले में सायता माइनो बिनर निकलता है अगर वही supply की बात करेंगे किसके supply क्या है तो supply अब देखेंगे BB dues coin के supply हलाकि बहुत ही ज्यादा है 420 quadrillion के total supply है and circulating supply अभी 240 quadrillion के circulating supply में है अब देखेंगे अब तक total burning जो है 180 quadrillion के total burning हो गई है जो total supply का लगबग में 42.85% का 8% कहेंगे total supply का last burning जो baby doge coin में हुई है अभी recent में तो यह 2 February को अभी recent में burning हुई है 4.8 quadrillion की burning हुई है दोस्तों एक बहुत बड़ा burning हुई है baby doge coin में और मैं बतारू कि baby doge coin अभी recent में आप देखेंगे बहुत ज़्यादा market में hype create किया हुआ है और इसकी price बढ़ने का एक और सबसे बड़ा region है कि इसमें आप लगतार burning होती जा रही है continuously इसमें burning होती जा रही है और लगबग में यह 42.8% का अब तक burning कर चुकी है हर मैंने में आप देखेंगे कुछ ना कुछ burning report आती रहती है तो वहीं पर सैतामाईनों की बात करेंगे तो इसकी total supply 100 quadrillion की है circulating supply 53 quadrillion है अब तक total burning इसमें 47% का हो चुकी है अगर बात करेंगे recent में सैतामाईनों में कब burning होई थी तो recent में दूस्तों अभी कोई burning नहीं होई है सैतामाईनों में तो यही reason है कि अभी आपको सैतामाईनों में इसकी price जो है उपर जाते हुए नहीं दिख रही है लगातार dump करती जा रही है सैतामाईनों एक बहुत बड़ी reason यह भी होती है कि burning का कोई भी news अगर नहीं आता है किसी coin में और तो जिसके वज़ा से कहीं ने कहीं उस coin में कुछ में movement नहीं दिखने को मिलता है और धेर धेर यह coin dump भी करती है तो यह भी एक reason है कि इसमें price जो नीचे जो जा रही है सैतामाईनों का उसके बाद कुछ भी growth नहीं दिख रहा है तो एक reason यह भी हो सकती है तो लेकिन दोस्तों यह 47% का burning जो देख रहे हैं यह initially burning किया गया था जब coin की launching हुई थी और उस समय से अभी तक कोई burning नहीं हुई यानि 8 मेने पहले इसकी last burning हुई है last first जो करे वही burning हुई है अब हम community के बात करेंगे कि इसकी community कितनी strong है तो इसके मामले में देखेंगे दोस्तों baby dose coin आपको बीनर देखने को मिलेगा और recent में baby dose coin के community से लोग बहुत ही ज़्यादा जूरते जा रहे हैं अभी आप हर दिन देखेंगे notice करेंगे तो अच्छा खासा इसके community में लोग आड़ हो रहे हैं HOLDERS काफी बढ़ रहे है, TWITOR पे FOLLOWERS काफी बढ़ रहे है, HOLDR अब देखेंगे 1370,000,353 होड़र अब तक हो जुके है और हींटेहें TWITOR की बात करेंगे तो TWITOR पे 916,000, 95,000 के आसपास में इनके FOLLOWERS है और अब भी आप देखेंगे, दो दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था, बेबी डूज कोईन, सिवा ने इनों के बीच में कमप्रीजन किया था, तो उस समय से दो दिन में आप देखेंगे, लगबग में यहां पर 60,000, 70,000 के आसपास में आप देखेंगे, इनके फॉल्वर् 800 members आपको देखने को मिलेंगे, वहीं पर अगर देखेंगे, इसकी community के बात करेंगे, सैतामा इनों की, तो सैतामा इनों की community थोरी से कमजोड है, आप अगर कमप्रीजन कर ले हम बेबी डूज कोईन से, तो इसमें 3,26,431 holders है, अन्ट्यूटर पे 3,40,900 के आसपास में इनके followers है, जहां आप देखेंगे, 6 जून को मैंने एक वीडियो मनाया था, येवला detail में बात किया था, सैतामा इनों के बारे में, तो इस समय जो होल्ड, इस समय जो followers थे 2,43,000, लेकिन अभी 6 जनवरी से, यानि पूरे मन्त एक महीने यासपास होने वाली है, तो एक महीने की अं बात करेंगे, तो टेलीग्राम ये 51K के आसपास में टेलीग्राम इनके member है, अब all time low से बात करेंगे, कि अब तक किसने, जब से launching होई है, तब से सैतामा इनों जो है, बीनर निकलता है, क्योंकि अब तक सबसे ज़्यादा return दे चुकी है, baby dogecoin से compression करेंगे, देखेंगे, य 1,52,251% का growth लिया है, यानि imagine करेंगे, तो लगबग में 1,500 गुना, 1,500 गुना से भी अधिक returns दिया है, तो आप imagine करेंगे, 1,500 गुना कोई 100 प्या भी लगाया होगा, 8 से 8 माईना पहले initially phase पे, तो लगबग में 1,500 गुना आप अंदाज लगा सकते हैं, कितना 0 हो गया दोस अलड़ी दे चुकी है, जबकि इसकी price जो है, सैतामा इन्हों की price अब देखेंगे, तो अपने all time high से काफी ज्यादा नीचे भी आ गई है, 90% गिरी हुई है, उसके बाबजुद भी 100 प्या के value जो है, डिर लाग कर दे रही है, तो ये बड़ी चीज़ है, अच्छा खासा return अलड़ी सैतामेनों दी है, अब वहीं पर बेबी डूज कोईन की बात करेंगे, तो बेबी डूज कोईन अपने all time low से मात्र अभी तक 4190% का growth लिया है, अगर बात करेंगे तो लगबग में 41, 42X तक ये profit दिया है, तो बहुत ज़्यादा नहीं दिया, अगर हम बात करेंग पहले अगर कोई बीबी डूज को बाई किया होगा, सौर्प्या का investment किया होगा, तो मात्र 42X ग्रो किया है, इसका मतलब मात्र सौर्प्या का value 42,000 के आसपास में 100 कर रहे होगे, ठीक है, तो इसके comparison में सैतामा इनों बहुत ज़्यादा अच्छा घासा returns दिया है, तो एक ची इसके project में बहुत सारे चीज़े आ रही है, अरड़ी launching भी हो चुकी है, तो वैसे coin में अभी आपको बहुत ज़्यादा growth ना दिखे, तो यानि अभी ये breakout लेना इसका बाकी है, तो ये चीज़ हम पहले पिछले वाले वी वीडियो में आपने बताया था, सीवा इनो और बे breakout, इट मींज कि बहुत ज़्यादा अभी तक returns नहीं दी है, क्योंकि fundamental strong होने के बावजूद भी बहुत ज़्यादा return नहीं दी है, तो इसमें मौका है return लेने का, तो इसलिए ऐसे coin में invest जरूर कर रहे, थोरा सा investment जरूर रहे, क्योंकि ये ऐसे चोटे चोटे coin का breakout होता है, त crypto card जो upcoming है आने वाला है, और एक देखेंगे baby doge swap, जो जिसके launching हो चुकी है baby doge swap की, और यहाँ पर आप बहुत सारे coin को buy भी गर सकते हैं, उसके अलाबा आप देखेंगे baby doge paw है, एक wallet tracker है, और NFT marketplace बेगराभी, NFT बेगराभी भी काम चल रही है, तो ये swap आप देखेंगे दू launching हो गई है, आठ जून को ही, आठ जून के launching हो ही है, और सायता मास्क के एक wallet है दोस्तों, जिस तरीके से trust bullet का यूज करते हैं, उसी तरीके से सायता मास्क भी है, जिस पर कई सारे coin जो है list हो चुके है, अब सायता maker, सायता endowment and सायता market, यह सब upcoming project है, अब क्या होता है सायता maker, endowment and market, तो इस वीडियो में मैंने detail में बताया है, तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं, दोस्तों, तो इनके दोनों को project में, दोनों की coin की बात करेंगे, तो दोनों coin में इन सभी project के काम हो रही है, कुछ की launching हो गई है, तो कुछ का होना बाकी है, तो यह सभी चीजे जब ह होगी दोस्तों, तो दोनों coin जो है, काफी तेजी से उपर जा सकती है, ग्रो करने के chances है, तो एक चीज यह है, इसलिए मैं दोनों coin को हमेशा recommend क्या हो, कि दोनों coin को hold रखे, ठीक है, दोनों coin को hold रखे, आप बात करेंगे, कौन सा coin में क्या चल रही है, तो recent में, तो recent में आ इस से payment होती है, ठीक है, तो payment होती है, तो simplex जो है, get io से, get io पर एक payment gateway है, और इस simplex से क्या हुआ है, baby doge coin का integration हो गया है, यानि आप get io से baby doge coin को buy करने जाएंगे, तो आप simple जो है है, पर credit card and debit card से direct buy कर सकते हैं, credit card and debit card से direct buy कर सकते है, baby doge coin को bnb, ethereum की अब सकता नहीं पड़ तो baby doge coin एक traders coin पे भी हाल फ्लार में listing हुई है, trader coin भी एका staking platform है, and दोसो जो baby doge coin की price को बहुत जादा boost up कर सकती है, सबसे बड़ा region है, कि अभी इसकी बात चल रही है, binance पे listing की, आप लगतार देखेंगे, twitter पे tweet आ रही है, और वो tweet जो है trending में भी चल रही है, कि binance पे बह finance पे listing किया जाए, तो baby doge coin को, baby doge coin को लोगों ने सबसे जादा tweet किया था, तो एक ये चीजे जो है, boost up कर सकती है, baby doge coin की price को pump दे सकती है, सैतामा इनों की बात करेंगे, तो अभी recently में coins bit coin बजार पे इसकी listing हुई है, और इसके अलाबे पहले बहुत सारे चीजों पे, ये ethereum के network पे है, तो आप इसे uniswap से buy कर लेंगे, trust wallet metamask पे, bitmart पे भी available है, दोस्तों और सबसे best है, अगर आप beginner है, new है, तो आप sun crypto से इसे buy कर सकते हो, getio से buy कर सकते हो, elbank से कर सकते हो, polonix से कर सकते हो, bilaxi and bkex से कर सकते हो, वहीं पर बात करेंगे, अगर baby doge coin की, तो य be gone, in sub exchange पे इसके listing है, तो यहां से आप buy कर सकते है, अगर आप beginner है, तो आप sun crypto को choose कर सकते है, sun crypto से easy तरीकी से buy हो जाएगा, जब इसके listing किसी अच्छे platform हो जाएगी, binance पो हो जाएगी, तो इस coin को आप transfer भी आप कर सकते है, दोस्तों, तो यह चीज़े हो गई है, कि कहां से आप buy करेंगे, अब graph देखेंगे, अब बात करने वाले हैं कि कौन सा coin में कितना potential है, देखें दोस्तों, baby dose coin की price क्यों उपर जाने वाली है, reason एक तो मैंने सबसे पहले बोला है, कि एक तो इसमें काफी जादा यह fundamentally strong है, बार बर कर रहा हो, इसकी huge case काफी जादा बढ़ती जा रही है, एक तो payment के रूप में huge case बढ़ रही है, और बहुत सारा project भी इसके आनी बाकी है, और कुछ अभी recently में आई है, तो यह सारे चीज़े इसको boost up कर सकती है, और इसकी graph को आप देखेंगे, यहाँ पर graph आप एक बार देख लेंगे, तो यह graph देखेंगे दोस्तों, कि यह starting में एक breakout हुआ था, ठीक है, यह जो breakout आपको देखने को मिल रहा है, यह breakout, तो starting में जब इसकी launching होई थी, launching होने के कुछ दिन में ही, Elon Musk ने tweet किया था, baby doze do, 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 उस news के बाद से baby doze coin में एक बहुत बड़ा breakout देखने को मिला था, तभी लोगों को जनकारी इसके बा आपको क्या देखने को मिलता है, जब नीचे लेबल पर आ जाता है, तो इसके बाद इस लेबल जहां से स्टार्ट हुई, इसके nearest में पहुंच गए, 90% डाउन देखने को मिल रही है, तो यहां से आप धियान रखेगा breakout जरो देखने को मिलता है, जो आपको यहां पर देख सकती है, अगर डाउन भी जाएगी, तो बहुत जादा नीचे नहीं जाएगी, बहुत जादा नीचे नहीं जाने बाली है, 20% तक नीचे डाउन जाएगी, और उसके बाद एक बड़ा breakout आपको देखने को मिल सकता है, तो बेबी डोज कोईन में ही investment करने के बारे में सोच र आउन देखने को मिले, तो आपको घबडा कर सेल नहीं करना है, बलकि उसे hold रखना है, बात कर रहे हैं कि ये दोनों coin को, इस दोनों coin को लंबे समय तक hold रखे, returns आपको अच्छा खासा मिलेंगे, बहुत जादा investment करने की जुरूत नहीं है, मातर छोटा सा investment, अगर आपका total investment देखिए कि portfolio में अपना देखिए कितना आपने invest कर रखा है, क्रिप्टो कंसी में, उसका 20% हिस्सा रखिए, सिर्फ छोटे-छोटे meme coin में, छोटे-छोटे coin को buy करने के लिए, अब उस 20% में से आप कुछ हिस्सा बेबी dose coin को दे सकते हैं, सैतामा इनो के दे सकते हैं, अब स बहुत ही पलस point है कि यह bottom label पर पहुंची हुई है, अब इसके बाद से इसके पास कोई option ही नहीं है, किबल breakout होने का ही option है, तो यह अब यहां से जब भी होगी तो एक breakout होने की chances है, और region है breakout होने का है, क्योंकि इसका project जो है, देरे-देरे मैंने बोला कि सैता मास्क आ गिया ह तो दोसों दोनों coin काफी ज़्यादा potential है, लेकिन अगर बात करेंगे कि negative बात कि इसमें burning जो है हो नहीं रही है, सैतामा इनों में burning नहीं हो रही है, एक reason यह है कि market में बहुत ज़्यादा hype create नहीं हो रहा है, क्योंकि burning बहुत ही matter करती है, वहीं पर baby dose coin में अभी बहुत सारे चीजे चल रही है, जो इसको trending मिला सकती है, इसको hype create कर सकती है, अगर comparison करेंगे कौन ज़्यादा तेजी से return देगी, तो baby dose coin इसमें आगे निकल सकती है, क्योंकि इसमें Binance पे listing होने की बात हो रही है, बड़े exchange है, Binance पे आपको पता है कि जब भी Binance पे listing होती है, तो वो coin कि कलरीन का हर ट्यूड जो है trending में चलती है रही है, और इसकी listing जगे जगे कई सारे exchange पे, कई सारे wallet में इसकी listing, integration पेगरा सारा चीज जारी है, तो ये सभी चीज जो दोस्तों मैं बता रहा हूं, कि इसको काफी तेजी से income present to सैतामा इनो, baby dose coin को काफी boost up कर सकती है, तो चलिए दूस्तों आज की इस वीडियो में मैंने डिक्टेल में बात कर लिया है, आपको कैसा लगाई ये वीडियो, कमेंट में जरूर बताईएगा, और लाइक कर दीजेगा दूस्तों कि बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में, धन्निवार पीमिलते हैं, नेक्स वीडि हमारे खाएगा, झालो से टै।, fuck़धा एक्टे एक कर दो practically अ बनाने में, झाल Congressman.